नवेंबर 2020 में कई सारे मुख्य क्रेहों का राशी परिवर्तन होने वाला है, जो खुद में एक संकेत दे रहे हैं कि समय का चक्र जो है, वो अब बदल रहा है, और इसका जो प्रभाव है वो आपकी राशी पर कैसा रहने वाला है, चाहे वो आपकी इंकम की बात हो, चाहे वो आपकी जौब की बात हो, आपके भाग्य की बात हो, आपका स्वास्ति कैसा रहेगा, बच्चों की पढ़ाई पर इसका क्या असर रहेगा प्रेमी प्रेमिकाओं के बीच में जो रिलेशन्स है उन पर इसका क्या असर होगा बिजनस पार्टनर के साथ रिलेशन्स कैसे रहेंगे और अन्त में आपके लिए एक ऐसा उपाई जिससे आप नवेंबर 2020 का भरपूर लाब उठा सकें इन सभी चीजों की आज हम इस राशीफल के प्रोग्राम में चर्चा करेंगे उमीद है आप हमारे साथ अन्त तर इस प्रोग्राम में बने रहेंगे और हमें कमेंट्स और लाइक्स के माद्यम से बताएंगे कि हमारा ये जो राशीफल है ये आपके लिए कितना सैटीक बैठाएंगे जै शनी दे बात कर लेते हैं इस महीने के ग्रह गोचर की यानि ग्रहूं की आस्मान में स्तितिकी तो यहाँ पर काल पुरुष की अगर हम कुडली देखें तो उसमें सबसे पहले हमें दिखाई देगा कि पहले भाव में चंद्रमा विराजमार हैं महीने की शुरुवार्ण में जो हर ठाई दिन में गोचर करते करते अपने राशी का परिवर्तन करते रहते हैं उसके बाद अगर हम दूसरे भाव की ओर देखें जो कि फ्रिशवराशी का भाव है उसमें राभु देवता का वास है जो कि करीब डेड़ साल तक इसी भाव में निवास करने वाले हैं अब अगर हम तीसरे भाव की बात करें, तो वहाँ पर हम देखेंगे कि कोई भी ग्रह विराजमान नहीं है, चौथे और पांटवे भाव का भी यही हाल है। और तुला राशी में प्रवेश कर जाएंगे। विरिश्चिक राशी में प्रवेश कर जाएंगे। अगर मैं उनके साथ साथ बुद्ध देवता की बात करूँ तो बुद्ध देवता तीन नवेंबर तक वक्री अवस्था में हैं और तीन नवेंबर को ही छे बचकर पचास मिनट शाम के समय पर वो तुला राशी में मारगी यानि कि प्रोग्रेसिव अवस्था में आ इसके बाद वो 28 नवेंबर को अश्टम भाव में प्रवेश्ट कर जाएंगे जो कि वरिश्चिक राशी का भाव है अब इसके बाद अगर हम अश्टम भाव की बात करें तो वहाँ पर हमें दिखाई देगा कि केतु देवता करीब डेल साल से इसी भाव में विराजमान है उनकी अवस्टा वकरी है राहू और केतू प्रिय भग्कणों यहाँ पर आप इस बात पर ठ्यान दे कि राहू और केतू के अवस्टा हमेशा ही आकाश में वकरी होती है इसके बाद हम लोग बात करते हैं आपके नौमे भाव की यानि कि 9 थाउस की तो यहाँ पर हमें पख रही होकर 20 नवेंबर तक इसी भाव में विराजमान रहेंगे जिसके पश्चाद वो 20 नवेंबर को एक बचकर बाइस मिनट पर दस्वे भाव में चले जाएंगे यानि कि मकर राशी में विराजमान हो जाएंगे मकर राशी में प्रवेश करते ही प्रिहस्पती देवता मीच के हो जाते हैं इसके बाद अगर हम दस्वे भाव के और बात करें तो यानि कि मकर राशी का भाव होता है इसमें शनी देवता 29 सितंबर से ही मारगी अवस्था में विराजमान हैं और और मजबूत होते जा रहे है ये इनका अपना ही निवास थान ये इसके बाद हम लोग बात करें ग्यारवे भाओ के तो ग्यारवा भाओ नवेंबर में खाली रहेगा उसमें किसी भी ग्रेका वास नहीं होगा और इसके बाद बारवे भाओ में मंगल देवता का जो वास है वो इस पूरे महीने बना परन्तु 14 नवेंबर तक जो मंगल देवता है वो वक्री अवस्ता में है और 14 नवेंबर रातरी एक बच कर 34 मिनट पर ये प्रोग्रेसिव यानि उन्हा मारगी हो जाएंगे यहाँ पर ध्यान देनी वाली बात है कि 14 नवेंबर ही दिवाली के पावन अफसर का दिन भी है चलिए भकड़ों अब प्राव्यम करते हैं कि व्रिष्चिक राशी की नवेंबर 2020 में इंकम की स्थिती कैसी रहने वाली है तो इंकम की स्थिती का अध्यन करने के लिए हम आपकी कुंडली के ग्यारवे भाव को देखते हैं जिसके जो मालिक हैं वो हैं बुद्ध देवता और साथ ही साथ आपकी कुंडली के सेकंड हाउस को देखते हैं जिसके मालिक हैं ब्रिहस्पति देवता तो अगर मैं बुद्ध देवता की नवेंबर 2020 में स्थिती की बात करूँ तो वो कोई बहुत अच्छी स्थिती नहीं है वो आपके खर्चों के भाव में यानि के 12th house में विराजवान हैं जहां पर ये वो दर्शार हैं कि जो भी आप पैसा कमा रहे हैं वो कहीं न कहीं आपके पास रुक नहीं पा रहा है पैसो का ठेराव नहीं हो पा रहा है, पैसो का जो बचत है वो आपके घर में नहीं हो पा रही है, किसी ना किसी कारणवशी जो पैसा है वो आपसे खर्च हो जाता है, या कुछ ऐसी समस्याय आ जाती है, ऐसी बाधाय आ जाती है, जिसमें इस पैसे का जो खर्च है वो बढ़ जाता है कहीं न कहीं लक्षमी का स्थिर ना हो बाना आपके लिए एक चिंता का विशे बन रहा है जिसकी वज़े से आपकी जो मान्थिक चिंता हैं वो भी नवेंबर 2020 में बढ़ रही हैं साथी साथ ब्रिहस्पती भी 20 नवेंबर के बाद पुनह नीच अवस्था में आ जिसकी वज़े से आपकी जो मेंटल टेंशन्स हैं वो और बढ़ सकती हैं अब इनसे बचने के लिए प्रियभक्कणों मैं आप सभी को हिदायत देता हूं कि आपको अपने हाथ में अपने इंकम के मालिक का यानि कि आपके केस में बुद्ध देवता के लिए एक मंत्र प्रान प्रतिष्ट पन्ने की अंगूठी अवश्य ही धारण करें चाहिए इस अंगूठी को धारण करके आपकी जो इंकम है वो सदेव बुद्ध की स्थिती से इंडेपेंडन ट्रहेगी यानि कि बुद्ध की स्थिती अगर आस्मान मैं खड़ाब भी है तो इसका बहु शुभिफल प्राप्त होंगे, आपके इंकम सदैव इससे बढ़ेगी यदि आपके आसपास आपको यह मंतरसित अंगूटी नहीं मिल पा रही है तो आप स्क्रीम पर आने नंबरों पर हमसे संपर करके इस अंगूटी को प्राप्त कर सकते हैं चले, साथी साथ एक और उपाय जो आप कर सकते हैं अगर आप इस अंगूटी को लेने में सक्षम नहीं है तो आप बुद्ध के लिए कुछ अन्य उपायों का प्रयोग कर सकते हैं इसमें जो सबसे सरल उपाय है वो यह है कि आप अगर कबूतर को दाना डालें अपनी हातों से तो इससे बुद्ध देवता बहुत प्रसंद होते हैं साथी साथ आप लोगों को बुद्धवार को गनीज जी की भी पूजा करनी चाहिए उनके मंत्र ओम गम गणपत्य नमा का यदि आप 101 बार जाप करें तो इससे भी आपको फाइदा मिलेगा साथी साथ आप बुद्ध देवता को प्रसंद करने के लिए अपने घर में कुआरी कन्याओं को निमंत्रन देकर उनकी सेवा सतकार करें उनको भोजन कराएं जैसा कि कंचकों पर भी इससे भी बुद्ध देवता आप से प्रसंद होंगे आपकी इंकम इससे सदय बढ़े पर आपको जरूर बेनिफिट होगा तो मैंने राइट हैंड में तीन अमूटी पाईए लेट हैंड में दो अमूटी पाईए मेरा माताजी को मैंने तीन में बाद कॉंटेक्ट किया माताजी मुझे बरसा कुछ फ़ल मिलने लागा अब समय लगता है सब के शरीर के नुसार बड़ी रिस्पोंस करती है फिर मैंने छे मैंने का बाद फिर फोन किया था फिर उनने बुले क्लीन करते जाओ फिर अभी छे मैंने से मुझे अगूटी का फ़ल मिलने लगा है मेरा करजा दीने दीने उतर गया है मुझे जे सेलरी काम की निव भी बढ़ गई है और अभी देरे-देरे मैं मतलब प्रोब्रेस की तरफ जा रहा हूं तो मेरा कहना मतला है कि शेनीदेव जी के कुरुपास और माता जी के कुरुपास है मेरा विश्वास बना है आगे बढ़ रहे हैं बात करते है कि करम सल के हालात नवेंबर 2020 में कैसे रहने वाले है और इसके लिए अभ्यन करेंगे आपके खुंडली के 10 था उसका तो मालिक है यहाँ पर सूर्य देवता उनका जो इस्तिती है वो नवेंबर 2020 में आपके खर्चों के भाव में है दर्शारा है कि आपके हातों से आपके वर्क प्लेस पर अनावश्यक खर्चे होंगे कुछ ऐसी परिशानी आएंगी जिनमें आपका जो धन है वे व्यर्थ होगा मालिजे आपके वर्क प्लेस पर कुछ मशीन है वो कुछ खराब हो सकती है कुछ electronic equipment से वो खराब हो सकते हैं इसकी वज़़ से आपका खर्चा बढ़ सकता है साथी साथ सरकारी नियम भी इस समय पर आपकी अरचने बढ़ा सकते हैं कुरोणा का समय भी समय पर चल रहा है कहीं ऐसा नहों कि जहां पर भी आपका एबिसनस है यह जहां पर भी आपके जो वर्क प्लेस है उसके आसपास में कुरोना के केसिस बढ़ने की वज़े से सरकार को कुछ पाबंदिया लगाने पड़े या किसी कारण बश आपके जो बिजनस हैं वहाँ पर कस्टुमर्स का आना जाना कम हो सकता है तो इसलिए आपको सावधान इस समय पर लेने की आवश्यक्ता है विशेशतार पर जो लोग स्टॉक जमा करके रखते हैं अपने आसपास क्योंकि दिवाली का भी समय है वहाँ पर अच्छे आमदनी करने के लिए जो लोग थोक में इस समय पर समान करीते हैं वो भी इस्तिती का आकलन करके ही समान को स्टॉक करें चलिए आगे बढ़ रहे हैं बात करते हैं स्वास्ते की दिष्टी से नवेंबर 2020 विश्चिक राशी के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है तो यहाँ पर मालिक है मंगल देटा इनकी जो स्टिती हैं हमने ग्रेये कुचर में डिसकस की थी कि 14 नवेंबर यानी दिपावली के शुब दिन के बाद मंगल की स्टिती आस्मान में काफी अच्छी रहेगी इससे आपके स्वास्ते में आपको लाब होगा साथी साथ क्योंकि वो आपके राशी के मालिक भी है तो इस वज़े से भी आप काफी अच्छा इस समय पर अपने आपको महसूस करेंगे आपके शरी में चुस्ती फुर्ती रहेगी आप फटा-फट अपने सभी कामों को कर पाएंगे साथी साथ स्वास्ते का भी इस समय पर संपूर्ट आपको प्राप्त होगा परन्तु जो शुवात के चौदर दिन है यानि दिवाली से पहले का जो समय है इस समय पर आप थोड़ी विचलत रहेंगे क्योंकि मंगल इस समय पर वक्री है और साथी साथ आपके लिए आपके राशी के मालिक भी है तो आपके लिए ये जो सपोर्ट है मंगल का वो इस समय पर कम रहेगा तो महिनी की शुवात के 14 दिनों में आप साथानी वरते हैं उसके बाद मंदल का सपोर्ट आपको प्राप्थ होगा, स्वास्ते उसके बाद आपका अच्छा बना रहेगा. चलिए, आगे बढ़ रहे हैं, बात करते हैं कि लाइफ पार्टनर के साथ कैसे रिलेशन्स रहने वाले हैं नेवेंबर 2020 में. इसके लिए हम लोग चर्चा करते हैं, आपकी कुणड़ी के सब्तमभाव के. सब्तमभाव के लिए आपके लिए जो मालिक हैं, वो हैं शुक्रदेवता. साथी साथ आपकी कुणडली के हम फिफ्थ हाॉस को देखेंगे, जो कि लव मैंटर्स को कंट्रोल करता है, प्रेमी प्रेमिकाओं के बीच के संबंधों को कंट्रोल करता है, मालक है दिहस्पति देवता, अब अगर हम शुकर की स्तिती का अध्यन करें, नवेंबर 2020 में कोई बहुत अच्छी स्तिती नहीं है शुकर देवता कि आपके लिए व द्वार को रोक सकता है, बंद कर सकता है, तो इस समय पर यदि आपका लाइफ पार्टनर आपको को सला दे रहा है, तो आप उस पे बहुत सूत समझने के बाद ही अमल करें, कहीं उससे आपका नुकसान ना हो जाए, बाद में जब शुकर देवता विराजमान हो जाएंगे आपके लिए आपके 12th हाउस में, तब आपके लाइफ पार्टनर पर आपकी जो खर्चे हैं वो बढ़ जाएंगे, कहीं न कहीं उनका जो स्वास्त हैं, वो शायद उन्हें परिशान कर सकता है, जिसकी वज़े से आपकी भागा दोड़ी भी बढ़ सकती है, और उनके जो ट्रेट्मेंट है, उसमें आपका अनावश्यक खर्चा हो सकता है, साथी साथ हम लोग बात करते हैं, ब्रियंस पती देवता की, उनकी भी स्थी 20 नवेंबर के बाद खराब हो रही है, तो कुल मिलाकरी जो दोनों स्थितिया हैं, यह आपके लिए विपरी जारी हैं 20 नवे विपरी के, फिफ्थ हाउस की, जो के मालिक हैं आपके स्टूडेंट्स के लिए उनकी स्टडीज के, साथी साथ माता पिताओं के लिए उनका संतान का भाव भी फिफ्थ हाउस ही होता है, मालिक है ब्रियस्वति देवता, जिनकी सिती हमने डिसकर्स की थी, कि नवेंबर 2020 म पहले तो 20 नवेंबर तक वो काफी अच्छी अवस्ता में विराजमान है आपके लाब के हाउस में यानि कि आपको फाइदा पहुचा रहे हैं तो यानि आपकी स्टडी इस समय पर आपको काफी बेनिफिट कर रहे हैं पढ़ाई का जो सीधा-सीधा असर है जो सीधा-सीधा फाइदा है आपको देखने को इस समय पर मिल रहा है जो आपकी इंकम में विद्धी कर रहा है ये किसी ना किसी प्रकार से आपको लाब कोचा रहा है ये एक और जो स्तिती है वो जो दर्शारा है कि माता पिता के लिए उनकी जो बच्चे हैं कुछ ऐसा कर दिखाएंगे जिससे उनकी जो चाती है गर्व से चौड़ी हो जाए जिससे वो अच्छा मैसूस करें स्टूडेंट्स का इस समय पर काफी जो मन है अपनी पढ़ाई में लगा रहेगा वो जी जान से मेहनत से लगन से अपनी पढ़ाई पर फोकस कर पाएंगे जो वो हासिल करना चाते हैं वो से हासिल कर पाएंगे वो जो टार्गेट्स वो सेट करेंगे उनने वो समय पर या समय से पहले अच्छीव कर लेंगे जिससे वो नए सब्जेक्स पर या उनके चो कमजूर एरिया हैं उस पर वर्क कर सकते हैं इस महीने पर अपने कमजूर विश्यों पर मेहनत करने से आपको अच्छा फाइदा प्राप्त होगा चलिए अब बात करते हैं आपकी कुंडली के फोर्थ हाॉस की जो की आपके लिए कंट्रोल करता है आपकी माताजी को आपके वाहन को और आपके मकान को मालिक हैं आप पर शनी देवता वो आपकी कुंडली में तृतिय भाव में स्वग रही होकर विराजमान हैं आपको और शिर्वाद दे रहे हैं तो इस समय पर माता जी के साथ आपके बहुत अच्छे संबने रहेंगे, आपके बीच में जो बेंप्यार हैं काफी बढ़ेगा, आप उनकी रिस्पेक्ट करेंगे, आपकी माता जी आपसे काफी प्रसंद रहेंगे, अगर उनका स्वास्त कुछ खराब भी रह रहा था पहले तो उनके स्वास्त में भी सुधार होगा और आपकी जो चिंताएं हैं अपनी माता जी को लेकर वो दूर होगी, साथी साथ कई लोग ये प्लान मनाते हैं कि दीपावली पर हम अपने घर के लिए कुछ नई पर्चेस करें, विशेश तोर पर लोग नया वहन लेने के लिए दीपावली का जो पावन पर हम उसको चुनते हैं, उसके आसपास के अच्छे समय को देखते हैं, तो आपके लिए शमय जो है वो सुब बना हुआ है, इस प्रकार की कोई भी डिसीजन आप लेना चाहते हैं, यदि कोई वन्या वहन आप खरीदना चाहते हैं, तो समय इसके आपको सपोर्ट कर रहा है, आप ज़रूर खरीद सकते हैं, साथी साथ आपने मकान से लेना आप कोई भी डिसीजन इस समय पर लेना चाहते हैं, तो उसमें भी शनी का जो अशिरवात हैं, वो आपके उपर बना हुआ हैं, आप इस डिसीजन बड़ी अराम से ले सकते हैं, तो इससे भी आपको इन डिसीजन लेने में मदद मिलेगी, और आपके जिन डिसीजन हैं, वो आपके लिए लॉग टर्म में फायदे मत सिदोंगे, चले, हमने सभी आपकी कुण्डी के भावों की चर्चा कर ली हैं, अब अन्त में बात करते हैं, नवेंबर 2020 के उस विशे राप्त कर सकते हैं, और कुरोना की जिस्तिती थी, उसकी वज़े से जो आप परिशान हुए हैं, उस दिती से आप उपर सकते हैं, इन सभी के लिए मैं आपको एक उपाय बताना चाहता हूँ, जैसा कि मैंने पहले भी बताया, कि मंदल आपके लिए आपकी राशी के मालिक हैं, और मंदल का सपोर्ट प्राप्थ होने से, आप हमेशा ही अपने आपको मजबूत महसूस करेंगे, तो मेरा जो उपाय है, वो मंदल को ही मजबूत ही प्रदान करने का एक मात्य होने, मंदल को मजबूत करने के लिए आप मंदल वार के दिल, यदि छोटे बच्चों को कुछ मीठा प्रशाद के लें, चाहें वो यलो कलर के लड़ू जो होते हैं, बून्दी के या वेशन के, या आप बून्दी भी उन्हें खिला सकते हैं, जो आप हनुमान जी को भूग लगाते हैं, उसको भूग लगाने के प्रदान, आप यदि उससे विटरन, विशेश की समय यदि आप यकारे करेंगे, तो इसका आपको विशेश लाप प्राप्तों का मंगल देवता आपसे प्रसन होंगे, हमेशा आप पर अपनी कृप आपना आशेवाद बनाये रखेंगे, हनुमान जी का जो टीका हैं, वो भी लगाना आपके लिए बहुत लापकारी मंगल के सिति कैसी भी रहे, मंगल हमेशा ही आपके लिए सपोर्टिव साबित होंगे, अगर आप अपने हाथ में एक मंत्र से प्राण पतिश्चित बोगे कि अंगूटी धारण करते हैं तो, इसको अगर आप को कहीं भी अपने आसपा सी अंगूटी नहीं मिल पा रहे हैं तो स्क्रीन बना रहे हैं नंबरों पर बेजज़ग होकर आप संपर्क करें, आप विश्वू में कहीं भी रहते हों, हम आपकी घर पर इस अंगूटी को अवश्य पहुचाएंगे और इसका लाब आप हमेशा उठा पाएंगे अपने जीवन में यह अंगूटियां गुरु रज़ी शिशिजी स्वयम मंतर सिद्व नाट पतिश्चित करते हैं और हमारे भक्तिगण जो कि पूरी दुनिया में फैले हुए हैं वो इन अंगूटियों को पहन कर अपनी रोज मन्रा की जीवन को बेहतर बना रहे हैं तो आप भी बेज़ी जख होकर स्क्रीन पर आ रहे नमरों पर हम से संबत करके किसी वी प्रकार की आस्ट्रोलॉजिक ये जूतिश मदद जो है वो प्राप्त कर सकते हैं जूतिश परामश आप प्राप्त कर सकते हैं चलि, यहाँ पर हम लोग इस राश्रिफल के प्रोग्राम को विराम देते हैं, आशा करता हूँ कि कमेंट्स के मार्दम से हमें बताएंगे कि आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा, नवेंबर 2020 आपके लिए कैसा रहा, हमारी चेप रेडिक्शन से हूँ, आपके लिए कितनी से कि आपके लिए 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 झाल झाल